हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। बात करेंगे ऐसे में Banaras movie को लेकर, जो कि एक romantic drama, time travelling, mystery thriller film है। और यकीन मानिएगा इस फिल्म को जो रिस्पांस मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पाया। यकीनन आप कह सकते हो कि ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अगर देखा जाए तो फ्लॉप हो चुकी है, क्योंकि इसका जो बजट है वो 15 करोड़ प्लस है, लेकिन ये फिल्म इतना कलेक्शन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर नहीं कर पाई। इस फिल्म को कम से कम हिट होने के लिए इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 20 करोड़ कमाने थे, लेकिन ये फिल्म नहीं कमा पाई। अगर इस फिल्म के टोटल कलेक्शन की बात की जाए तो आपको बता दूँ, इस फिल्म का total collection world wide box office से जो आ है वो 15 से 16 करोड़ का ही हुआ है अभी तक, जो कि इतना कुछ खास कलेक्शन नहीं है, जबकि एक प्रॉपर पैन इंडिया फिल्म है। इंपॉर्टेंट रोल्स की बात की जाए तो लीडिंग में आपको नजर आ रहे हैं जियाद खान और सोनल मोंटेरियो। इनके अलावा अच्युत कुमार भी नजर आ रहे हैं और डायरेक्शन दिया है जया थीरथा ने। आपको बता दें ये फिल्म कहीं ना कहीं फेल हुई है जस्ट because of Kantara. मैं तो कहता था, कह रहा था, मतलब कहना चाहता हूँ एक्चुअल में कि इस फिल्म को एटलीस्ट 2 वीक के लिए पोस्टपोन करना चाहिए था, क्योंकि कांतारा का जो क्रेज़ है अभी भी कायम है हर तरफ, हर बेल्ट में, चाहे वो हिंदी हो, तमिल हो, तेलुगु हो या फिर मलयालम। कन्नड़ा में तो उसने पूरी तरह से बैंड बजाई हुई है। और एक चीज़ कंफर्म है, 100 करोड़ तो कमाएगी हिंदी बेल्ट में डेफिनेटली। वहीं अगर बात करें फिल्म बनारस को लेकर कि बनारस क्या कलेक्शन कर रही है, क्या हाल चाल है इसके, तो आपको बता दूं आज ये फिल्म लाखों में कमा रही है, करोड़ों में भी नहीं। आज का जो कलेक्शन आ रहा है फिल्म का वो 40 से 50 लाख रुपए का आ रहा है maximum Indian net box office पर, जो कि इतना कुछ खास कलेक्शन नहीं है। लेकिन इसका जो एक्चुअल कलेक्शन है अभी उसकी अपडेट सामने आनी बाकी है, तो अभी मैं कह नहीं सकता कि इसका एक्चुअल कलेक्शन क्या हुआ है। रिपोर्ट्स की माने तो इसका जो कलेक्शन है total world wide box office से वो हो चुका है 15-16 करोड़ रुपए मैक्सिमम। ऐसे में आपकी राय क्या है, आप लोग कमेंट में मेंशन कर सकते हो। फिल्म कैसी लगी बताना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, take care.